नमस्कार जटपट जटपट घरे लुट इसमें फिर से नया रेश्पी लेकर आया है फ्रेंट सर्दी आ गया तो सर्दी में गरम गरम कुछ चाहिए आज हम आपके लिए एक स्पेशल सूप बनाएंगे बहुत ही कम चीजों में फ्रेंट देखिए एक पिंच थोड़ा सा ब्लैक पेपर ले लिजिएगा काला मतर के आट 10-20 दाने ले लिजिएगा फ्रेंट और एक बन क्रोल मक्की के दा लेंगे फ्रेंट और दूद दूद द दो बड़ा कप ले लेंगे फ्रेंट और घी एक चम्मच ताकि यह पॉस्टिक भी हो फ्रेंट और साथ-साथ सर्दी भी भगाया फ्रेंट तो चलिए अब बनाते हैं फ्रेंट यह मक्की ले लेंगे और दूद दूद के साथ इसको एकदम बारिक करके पीशेंगे भूदा दूद नहीं लेंगे ठोड़ा दूद लेंगे और इसको बारिक अधरिन धर साथ अधर देखे इसको देखिए हम डिल कंग दूद देखे एक दम बारिक पीस लिये फ्रिफ्रिंड देखिये इसका खल न के सुन देखिं-धरिchts गरम हो गया अब इसमें हम चमस से थोड़ा सा घी डाल लेंगे घी डाल के फ्रेंड इसको पिघलने देजिए यह बहुत ही हेल्दी है फ्रेंड और बहुत ही अच्छा एकदम यूनिक यूनिक डिस फ्रेंड जटपर जटपर घरेलू डिस में देखिए और ट्राइ कीजिए फ्रेंड यह देखिए अब इसमें मटर के दाने हम डाल देंगे फ्रेंड जाकि मटर के दाने थोड़ा सा बूठ के और यह पॉत जाए फ्रेंड दो मिनट टॉप्ट विस्करिस करना है फ्रेंड देखिए फ्रेंड अब हमारा मटर के दाने त्यार हो गया अ सारे निकाल लीजिए यह बच्चों के लिए तो बहुत ही हेल्दी है फ्रेंट बच्चे घी के साथ यह सूप बहुत ही अच्छा और एक गम सरीड में गर्मी देगा फ्रेंट अब हम इसमें डाल लेंगे दूद दूद के साथ यह डाल लेंगे अगर दूद कम पड़ेगा फ्रेंट थोड़ा आप और डाल लेंगे इसको धो के हम दूद और डाल लेते हैं फ्रेंट दो कप पूरा कप लेंगे फ्रेंट ऐसे तो हाप के जी यह दूद हमारा लगा फ्रेंट ऐसे कप से ले यह थे दो कप नहीं तो हाप के जी यह दूद है फ्रेंट देखिए सूप कितना अच्छा तयार हो जाएगा फ्रेंट अब इसमें डाल दीजिए काला नमक और ये गुल की पाउडर फ्रेंट और दोनों को थोड़ा सा चला लेंगे भालने देंगे और ये हमारा सुपत तयार फ्रेंट ये पाच मिनित के विडियो लेकिन में बहुत ही हेल्दी है और हम जब भी रेस्पी बनाते है फ्रेंट रेष्पी बनाते है ताकि बच्चों को बहुत ही फायदा करें दिमाग शरीर स्ट्राउम रखें और इसमें डालेंगे हम एक चमच घी है और घी के साथ भी दो मत बस दीजें फ्रेंड कितना इजी रेश्पी है फ्रेंड और क्रोन फायदा भी करता है फ्रेंड ऐसे भी अगर चाय ना पीके ये पीए तो आपको बहुत ही हेल्दी रखेगा फ्रेंड और इस कीन में तो बिल्कुल ग्लो ला देगा महीने भर पीते पीते ही फ्रेंड ये देखिए अब यह हमारा तयार हो गया हम इससे ज्यादा इसको गरम नहीं करेंगे फ्रेंड दो पिंच पहले गोल की पॉडर दिये थे अब उबलने के बाद एक पिंच और डाल देंगे फ्रेंड अब इसको चला लेजे ये देखिए अब इसको गैस को बंद कीजिए फ्रेंड और इसको सर्व कीजिए इसमें अब कुछ डालने का जरूरत नहीं है बस दो मिनट में बन गया फ्रेंड और ये मटर जो आप प्राई करके रखे थे अब हम उसको डाल लेंगे देखिए इसका खीर मावा बहुत सारा रेस्पी बन जायेगा फ्रेंड जितना ज़्यादा खौल आएंगे फ्रेंड वो इतना गाढ़ा होगा फ्रेंड ये अब पतला पीना चाहते हैं फ्रेंड तो इसमें और दूद डा पतला भी बना सकते हैं अब गैस बंद करें और इसको सब्सक्राइब करें अब बनकर तयार हो गया अगर ये रेस्पी आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब सेयर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए और जटपट जटपट घरेलो डिसमें अपना आनुभग जरूर लिखिए और ज्यादा से ज्यादा सेयर और लाइक कीजिए जो सब्सक्राइब कर लिए फ्रेंड उनको थैंक्यू जो नहीं किया है प्लीज प्लीज मेरे चैनल को जल से जल सब्सक्राइब करें नमस्कार